कि नमस्कार मुझे बहुत बार पूछा गया कि ना भी नेवल जो पेट के बीतर हम अंगुठा रख करके टच करके फील करते हैं तो एक धड़कन सी महसूस होती है तो ये जब अलग-अलग डिरेक्शन में खिसकती है हिलती है तब प्राब्लम्स होती है या प्राब्लम्स हो गई उस वज़ा से खिसकती है तो आज इसके उपर में दो तीन मिनट में आ प्राब्लम्स हो उस एरिया में तब भी उस सेड पर खिच जाती है नेवल ये दोनों आपस में एक डिरेक्टली प्रपोर्शनल है एक दुसरे से जुड़े हुने हैं तो मैं आपको आज एक लाइव एक थोड़ा ग्राफ के द्वारा समझाने की कोशिश करूँगा एक एक दे करके धीरे आने वाले समय में जब आप मेरे साथ बने रहेंगे जुड़े रहेंगे मैं आपको ऐसी बहुत सारी एक्जामपल्स देता ही रहूँगा जब क्यूंकि एक एक बार में सारा सिखाना मेरे लिए समय भी नहीं होता है और प्रॉसिबल भी नहीं है तो जब कई बार खुद से अंदर से हमारे मन करता है भी मैं यह चीज बता दूँ आपको तो उससे फिर आपको एक अपने माइन में एक चर डिजाइन हो जाता है एक स्केच बन जाता है प्रॉबलम को डी प्लीज समझने का तो आज मैं आपको एक ग्राफ के माध्यम से समझाओंग कि यह प्रॉबलम देखी आप सामने और इसको फिर अपने साफ से कैसे ठीक किया जाएगा उसकी बात करते हैं तो यह देखी आपके सामने एक ग्राफ सा बना हुआ है एक स्केच सा बना हुआ है नाभी का नाभी हम मैं आपको पेट से भी दिखा सकता हूँ क्योंकि सामने म एक इंच लेफ्ट की ओर दूसरा इंच फिर देखा तो दूसरे इंच पे भी थी यानि यहां दो जगा पे पाल्पिटेशन थी हलकी सी उपर भी थी तो यह दोनों चीजें आपस में अगर आप रिलेट करें तो लेफ्ट की तरफ नेवल गई है लेफ्ट की तरफ नेवल क बब शिफ्ट होती है क्योंकि आपको पता होगा हमारी फूड पाइप यहां से अंदर आती है पेट में और यहां पे ऐसे कुछ इस तरह से में थोड़ा ज्यादा नीचे हो गया है यहां से स्टमक होता है फिर यहां से इंटेस्टाइंस शुरू होती है इस तरह से मेरा होंगा जैसे बोट होती है बेड़ी नोका होती है उसके आगे ही आप सारे लोगों को बिठा दें तो उसका जुकाव होगा इदर को आ जाएगा इदर से हट जाएगा तो आपका वो अगर सेंटर ऑफ ग्रैविटी नाभी का यहां है और बोट का यहां है वो तब होगा फैली हुई है लेकिन उसका सेंटर ऑफ ग्रैविटी यहां है होना चाहिए लेकिन अब गैस ने प्रैशर लगाया है तो उस वज़ा से यह जो है वो इधर की तरफ चला गया है जुकाओ तो इसी लिए यह इधर को शो हो रहा है यह आप पूछ सकते हैं यह गैस की वज़ा से हुआ है या ना भी किस की है तो उस वज़ा से गैस हुई है इस जस्ट पहली है यह एक की पहले मुर्गी आई कि अंडा आया लेकिन इतना समझ लीजिए कि दोन्नों चीज़ी आपस में जुड़ी हुई है जो भी चीज पहले हिलेगी वो दूसरी को ले जाएगी साथ में तो यहां से अगर हम करें तो एक तरीका है धरन को वापिस लाना तो टैम परराड़ी तोर पर जैसे ना भी निकालते हैं उससे हो जाता है दूसरा तरीक्टा होता है वो चीज की जाए जिससे की यह वाला जो इसकी वाज़ा से इसमें गैस आ रही है स्टमक के लेफ्ट पार्ट में है यानि स्टमक पार्ट में ही उसके गैस है इंटरस्टैंस के अंदर जो जगा होती हो थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी होती होती उसके अंदर इतना हवा इतनी वो गूंजने की जो जगा नहीं होती इसलिए उसमें वाज नहीं आएगी इंटरस्टैंस की यहां आप ही थोड़ा मसल जो है रिलाक्स रहना शुरू हो जाएंगे तो इसका सेंटर ग्राविटी फिर बराबर अपनी जगा पे आ जाएगा ये थी आज की आपको सिर्फ समझ देने के लिए मैंने बताया है झाल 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 झांचवे आएंगे लिए la ग्राविटी न कि रूह प्रावि चाह समाझ जाएंगे हो चैंगे हते यझी आपको सिर्फुटी पम्हें जाएंगे ग्रोगेष़ागे हम आपको सिर्फिशाग के अान। ग्राविषवार है जाएंगे जो हुआए firearms